नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है आज इन फूलों से। तो दोस्तों, आज हमारे चैनल का पूरा एक साल हो गया और इस चैनल पे आपके प्यार के बरसात करने के लिए बहुत बहुत लाखों लाखों आपको हार्दिक स्वागत दोबारा मैं करता हूं। तो दोस्तों तो दोस्तों आप हमारे चैनल से इसी तरह जुड़े रहिए। मैं आपका लाखों लाखों शुक्रगुजार करता हूं और अपने प्यार के बरसात आप हम पर इसी तरह से करते रहिए। तो दोस्तों तो दोस्तों आज मयूर फूल से शुरुआत करते हैं। यह जो फूल आप देख रहे हैं, इस फूल का नाम मयूर फूल है। दोस्तों, ऐसे तो अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नामों से इसे जाना जाता है। यह फूल केसरिया और आग से मिलता जुलता है, इसलिए कहीं-कहीं इसे ज्वाला फूल के नाम से भी जाना जाता है। और दोस्तों, मोर के सर पे इस तरह से श्रृंगार होता है जिस तरह से इस फूलों में है, इसलिए इसे मोर फूल भी कहा जाता है। और दोस्तों, अंग्रेजी में इसे पीकॉक फ्लावर कहते हैं और उर्दू में इसे गुलमोहर नाम से जानते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से अलग-अलग भाषाओं में इसका अलग-अलग नाम है। आप किस नाम से जानते हैं हमें ज़रूर बताइएगा। तो चलो दोस्तों, आज हम इसी पौधे के बारे में जानकारी लेंगे। तो आओ सबसे पहले इस पौधे का हम पहचान करते हैं कि इस पौधे के अंदर क्या-क्या खूबी है, या कैसा दिखता है, इसके फल कैसे होते हैं, इसके जड़ कैसे होते हैं। तो चलो दोस्तों, शुरुआत करते हैं। देखिए, ये है कली। तो दोस्तों, यह कली खिलकर फूल बन जाएगा। और ये है इस पौधे की फली, जिसके अंदर बीज काला काला होता है। वो बीज भी मैं आपको दिखा दूंगा। और यह सूखने के बाद ब्राउन कलर को होता है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो दोस्तों देखिए, ये सूखा फली है, ये पूरी तरह से सूख चुका है। तो दोस्तों, जब यह सूख जाता है तो अपने आप स्वयं यह फूट कर फट कर खुल जाता है और खुलने के बाद इसके अंदर का जो बीज है वह ज़मीन पे गिर जाता है। फिर बरसात के दिनों में एक नए पौधे का आगमन होता है। तो दोस्तों, एक बार आप फिर से देख लीजिए, ये फली मैंने अभी अभी खोला, इसके अंदर बीज देखिए काला काला है और चपटा है। तो दोस्तों, अब मैं आपको इसका पत्ती दिखा दे रहा हूँ कि पत्ती कैसा होता है। तो दोस्तों, ये देखिए पत्ती इमली की पत्ती की तरह दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, इस तरह से एक डंठल है, सीख, इसे सीख कहते हैं। और इस सीख में, एक सीख में करीबन इस तरह से लगे हुए हैं पत्ते, आप देख लीजिए, पहचान लीजिए, ताकि यह पौधा आपको कहीं भी मिले तो आप आसानी से इस पौधे को पहचान सके। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप इस पौधे को पहचान चुके होंगे और इसका नाम मैं आपको फिर बता दे रहा हूँ, इसे मयूर फूल के नाम से जाना जाता है।
तो आओ दोस्तों, अब हम इसके फ़ायदे के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार यह पौधे का तासीर ठंडा होता है। तो दोस्तों, मयूर का फूल ठंडा तासीर का होता है और दोस्तों, पत्ता भी ठंडा तासीर होता है। और हाँ दोस्तों, एक बात आपको बताना मैं भूल गया, ये बड़ा जो गुलमोहर होता है, जो सड़क के किनारे लगा रहता है बड़ा बड़ा गुलमोहर, उसके फूलों से देखिए ये मिलता जुलता है, इसलिए इसे छोटा गुलमोहर कहते हैं। तो जो फ़ायदा उस बड़े गुलमोहर में होता है, वही फ़ायदा इसमें भी है, लेकिन यह गुलमोहर हर जगह नहीं मिलता है और मिल भी सकता है। तो दोस्तों, जहाँ तलक लोगों को यह फूल इतना अच्छा लगता है कि वह गमले में लगाते हैं और अपने घर आंगन को सजाते हैं। देख लीजिए, आप भी देखिए, आपको भी काफ़ी सुंदर लगता होगा देखने में। तो दोस्तों, आओ हम इसके आयुर्वेदिक औषधि गुणों के बारे में जानें और किस किस बीमारी में इसका इस्तेमाल करना है उसे समझें। तो दोस्तों, अगर आपको कफ, सीने में इन्फेक्शन, चेस्ट में कफ, सीने में इन्फेक्शन अगर हमेशा बना रहता है तो आप क्या कीजिए, इन फूलों को सुखाकर पाउडर बना लीजिए और रोज़ रात को 10 ग्राम गुड़ के साथ इसका एक चुटकी पाउडर मिलाकर खाकर सो जाइए। यह उपाय करीबन पाँच सात दिन आप करेंगे तो आपके सीने का कफ जो है निकलना शुरू हो जाएगा। और दूसरा उपाय यह है दोस्तों, अगर किसी की त्वचा रोग है तो उस त्वचा रोग में यह बीज, ये जो कच्चा बीज है, इस बीज को पीसकर चटनी बना लीजिए करीबन रोग के अनुसार चटनी बना लीजिए और उस चटनी में थोड़ा सा फिटकरी मिला लीजिए और नमक मिलाकर उस चटनी को दांत खाज खुजली के ऊपर लगाइए तो ज़रूर फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, मैं इसके जड़ के बारे में भी आपको दिखा देना चाहता हूँ पहचान, ताकि आप ठीक से पहचान सके। देखिए दोस्तों, इस फूल के जड़ में इस तरह से कांटा भी होता है, ये देखिए, पहचान लीजिए, देख लीजिए। और यह एक झाड़ी नुमा फूल है, यह झाड़ियों के जैसा ही पैदा होता है, यह ज़्यादा मोटा नहीं होता है। आप देख लीजिए, नज़दीकी से देख लीजिए, पहचान लीजिए। तो दोस्तों, हम अपनी जानकारी यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.